अजमेर श्री व्यापारिक महासंद की ओर से मंगलवार को गांधी भवन पर एलिवेटेड रोड निर्मान कार्य की समस्या और शेहर की सडकों की दुर्दशा को लेकर विरोध प्रदर्शन किया गया। व्यापारियों ने जिला प्रशासन को चेताबनी दी है कि आगामी त्योहारों से पहले एलिवेटेड रोड निर्मान का कार्य पूरा नहीं हुआ और सडकों की मरम्मत नहीं की गई तो अजमेर की जनता के साथ हुग्र अंदोलन किया जाएगा। जिसकी जिम्मेदारी जिला प्रशासन की होगी, श्री अजमेर व्यापारी महासंत के अध्यक्ष महेंदर बंसल ने बताया कि स्माट सिटी के तहट अजमेर में धीमी गती से एलिवेटेड रोड निर्मान कार्य किया जा रहा है और साथ ही शेहर की सडके खुद ही हुई है जिसके कारण आम जनता को परेशानी जहेलनी पड़ रही है, व्यापारियों की ओर से पूर्ग में भी प्रदर्शन कर प्रशासन को जनता की समस्या से चेताया गया जैड लेकिन बावजूर इसके अभी तक उनकी समस्या को दूर नहीं किया गया अध्यक्ष ने बताया कि आम जनता का जीना मुश्किल हो गया है, वहीं आगामी दिनों में त्योहार शुरू हो रहे है, लेकिन धूल मिट्टी होने के कारण व्यापारी और उनके कस्ट्म परेशान हो रहे हैं लेकिन जिला प्रशासन के कानों में जू तक नहीं रेंग रही, श्री व्यापारिक महासंद के अध्यक्ष ने कहा कि वह व्यापार संध की ओर से उन्हें चेताबनी देते हैं कि अगर जल्द एलिवेटिग निर्मान कार्य पूरा नहीं किया गया और सड़कों की अजमेर का इलिवेट रोड जो नहीं बंढ रहा है, हमारे को परशासन का ये विश्वास ता बंदरा तारिक को इलिवेट चालू कर दिया जाएगा, उसके बाउजूत भी हमने कुछ दिन पूर भी परदेशन किया था, परशासन के कानों में जूर रही नहीं रहेंगी है, अजमेर की जनता को साथ लेके, हम एक उगर अंदोलन करेंगे, अगर अजमेर की सडकों की दशा शुरारी नहीं गई, और एलिवेट का काम जल्दी पूरा नीक किया गया, तो हम बहुत बड़ा उगर अंदर करेंगे, और प्रशासन को एक बार फिर कहते हैं, कलेक्टर साथ ने कुछ-कुछ रोडों की जग्या की जैसे चलू करा दिया सडकों काम, पर आप अजमेर की जनता के लिए बहुत बड़ा अंदोलन करना पड़ेंगा, में अजमेर की जनता के लिए बहुत बड़ा अंदोलन किया जाएंगा, अंदर मंसल, हत्याइक सिर्याज मेर व्यापरिमासल,